Hello friends, welcome to my channel, my name is Abhishek. अब हम डिस्कस करेंगे what are hash functions. Guys, हमारे ऑथेंटिसिटी को ना अचीव करने के तीन तरीके होते हैं बेसिकली, तो ये हमारा थर्ड तरीका है। इससे पहले दो तरीके और थे, वो हम डिस्कस कर चुके हैं। जो हमारा ऑथेंटिकेशन फंक्शंस वीडियो था, you will get the link in the description, आप चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो उसमें हमारा एक तो होता है मैसेज इंक्रिप्शन, जिससे हमारा cipher text acts as authenticator, ये हम डिस्कस कर चुके हैं पूरा। फिर एक MAC का वीडियो मैंने बनाया अलग से, आप वो भी चेक कर सकते हैं, message authentication कोड, इसके थ्रू भी हम जो है ऑथेंटिकेशन को प्राप्त कर सकते हैं। And the third one is hash function, जो कि अब हम देखेंगे डिटेल में पूरा, इसके पूरे 6 variants, that is proper diagrams. So guys, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख लो, I will recommend you, पहले आप MAC देखो तो hash function ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। So friends, you can check authentication functions का वीडियो और अपना MAC का video. If you new to the channel, I would like to tell, ये हमारी Cryprtography की सीरीज चल रही है, अप्रॉक्सीमेटली 42 वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, पूरा लाइन से चल रहे हैं हम सिलेबस लेके। So friends, now let's start this video. अब फ्रेंड्स, अगर आपने ऑथेंटिकेशन फंक्शन वाला वीडियो पढ़ा और MAC पढ़ा हुआ है तो उससे रिलेट करके हम इसको थोड़ा सा देखते हैं कि it is similar to MAC only. MAC क्या होता है हमारा message authentication कोड, बट इसमें क्या डिफरेंस होता है, हम यहाँ पर कोई की का कंसेप्ट यूज़ नहीं करते हैं। MAC में क्या होता था फ्रेंड्स, हम मैसेज और की को पास करा करते थे, हैश मतलब उसका हमारा जो फंक्शन हुआ करता था ऑथेंटिकेशन फंक्शन। अब इस केस में हम कोई की यूज़ नहीं करेंगे, will simply pass the message through a function, जो कि हमारा hash function होगा, and what will get is the output, जो जिसको हम अपना हैश वैल्यू बोलेंगे या फिर हैश कोड बोलेंगे। अब जैसे कि फ्रेंड्स MAC में हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि we will pass the message and the key through a authentication function, and जो हमारा फिक्स लेंथ का कोड आएगा कंप्रेस होने के बाद, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने आपको वीडियो में भी समझाया था कि 1 MB का अगर आपका डेटा है ना, तो उसको हम कंप्रेस कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं 1 किलोबाइट के डेटा में, तो इसको हम सिंपली MAC बोलते हैं। तो जो हमारा फिक्स लेंथ का कोड आता है इसको MAC बोलते हैं। सिमिलरली इसी तरीके से हमारा एक और तरीका है hash function, जो हम पढ़ रहे हैं। hash function के थ्रू आप सिर्फ मैसेज पास करोगे, इसमें आपकी कोई की का कंसेप्ट नहीं होता है, and you will get is fix length code. ठीक है, ऊपर भी आपको फिक्स लेंथ का कोड मिल रहा है, नीचे भी फिक्स लेंथ का कोड मिल रहा है। The only difference between these two things is इसमें आपको की यूज करनी है, इसमें आपको की यूज नहीं करनी है। And in this thing it is called hash code and this will act as an authenticator, यही हम पढ़ रहे हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा सिंपल सा। फिर उसके बाद it takes in variable size message and produces a fixed output, this is what we call as the hash code बोल सकते हो आप, हैश वैल्यू बोल सकते हो। और फ्रेंड्स इसको हम मैसेज डाइजेस्ट भी बोला जाता है। कभी कभी पूछ लेते हैं what is message digest, simple सा, तो आप ये पूरा एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हम hash function के थ्रू जब मैसेज को पास करते हैं तो हमें एक आउटपुट मिलता है, उसको हम हैश वैल्यू बोलते हैं, जिसको हम मैसेज डाइजेस्ट भी बोल सकते हैं। और वही चीज़ देखिए, the only input is the message, कोई की हम यहाँ पर नहीं इनपुट दे रहे हैं जैसे कि हम MAC में दिया करते थे। और फ्रेंड्स हम जो उसका आउटपुट आता है ना उसको हम क्या बोलते हैं, आ हैश वैल्यू एच, एच बोला जाता है, which is generated from a function h. Capital H हमारा होगा फंक्शन डिनोट करेगा, जो हम अभी डायग्राम्स देखने वाले हैं, and small h will be your hash value. So वही चीज़ मैंने यहाँ लिखी है, मैसेज हम पास कर रहे हैं hash function के थ्रू, फिक्स लेंथ का कोड मिलेगा, इसको हम हैश कोड बोलेंगे या मैसेज डाइजेस्ट बोल सकते हैं। और एक और चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है, it might also be there question में गिवन हो कि hash function डिफाइन ना करो, बोल देंगे कि डिफाइन कंप्रेशन फंक्शन, तो hash function को ही कंप्रेशन फंक्शन भी बोला जाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा।
Now guys हमारे डिफरेंट मेथड्स हो सकते हैं ऑथेंटिकेशन को अचीव करने के अलग अलग सिचुएशंस के अकॉर्डिंग। अब हम देखते हैं सारी सिचुएशंस एक एक करके। Let's start. Guys video अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना है, तो लाइक का एम रखते हैं इस पे 200 लाइक्स। ओके, तो हमारा पहला डायग्राम क्या बोल रहा है, we will have a sender और इसके बाद हमारा एक रिसीवर होगा। तो हमारे पास सिनेरियो क्या है फ्रेंड्स, देखिए मैसेज हमारे पास ऑलरेडी है। What we are doing is we are passing it through a hash function H, capital H, and जो आउटपुट आएगा इसको हम हैश कोड बोल रहे हैं, ठीक है, जो हमने ऊपर पढ़ा। It will be a fixed length code जिसको हम हैश कोड बोलते हैं, इसको स्मॉल एच से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो कि हमारा मैसेज डाइजेस्ट हो गया। और फ्रेंड्स ये हमारा अपेंड का सिंबल होता है, ये मैंने MAC वाले वीडियो में भी बताया था। सो अपेंड करने के बाद हमारा आउटपुट क्या आएगा फ्रेंड्स, देखो मैसेज यहाँ से आया और हैश कोड यहाँ से आया, तो मैसेज और हैश कोड ना आपका यहाँ पे आ जाएगा। फिर इसको हम क्या कर रहे हैं, इनक्रिप्ट कर रहे हैं using some algorithm, any encryption algorithm, और यहाँ पे हम एक की यूज कर रहे हैं। ओके, और फिर उसके बाद ऑब्वियसली हम इंक्रिप्शन कर रहे हैं तो हमारा साइफर टेक्स्ट जनरेट होगा। तो जो मेरा मैसेज और हैश कोड का जो मेरा कंबाइंड फॉर्म था, इससे मेरा एक साइफर टेक्स्ट जनरेट होगा which will contain cipher text और हैश कोड इसमें होगा। बट इसको हम तोड़ नहीं सकते हैं, it can not be easily separated. हमारा इंक्रिप्शन करने की वजह से हमारी यहाँ पे कॉन्फिडेंशियलिटी आ जाएगी। एंड उसके बाद हम सिमिलरली फ्रेंड्स, अब जैसे ये तो हमारा हो गया सेंडर साइड। ओके, अब रिसीवर क्या करेगा, इसको रिसीव करना है मैसेज, तो ये सिंपल अपना इंक्रिप्शन के बदले डिक्रिप्शन एल्गोरिथम जो होगा वो यूज़ करेगा। और हम यहाँ पे सेम की कंसेप्ट यूज़ कर रहे हैं। Okay friends, that is symmetric key encryption हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। सिंपली जब डिक्रिप्शन हो गया हमारा सेम की यूज़ करने के बाद, तो हमारे पास क्या आएगा, मैसेज और हैश कोड आएगा। क्यों आएगा, इंक्रिप्शन करने से पहले हमारे पास गाइस मैसेज और हैश कोड था, तो उसको हमने जब डिक्रिप्ट किया इस वाले अपने साइफर टेक्स्ट वाले फॉर्मेट को, तो will get is message and hash code. तो वही हमको मिला मैसेज एंड हैश कोड। अब आप देखिए कि आपके पास जब मैसेज था ना फ्रेंड्स, तो आपने उसको hash function के थ्रू पास कराया, तो what you got was h, that was your hash code. अब इसी सिनेरियो में हमारे पास जो रिसीवर है वो इस मैसेज को अलग करेगा, इस वाले पार्ट को लेगा, मैसेज पार्ट को लेगा और उसको hash function के थ्रू पास करेगा। तो उसके पास क्या आना चाहिए, हैश कोड आना चाहिए ना, क्योंकि मैसेज को hash function से पास किया तो हैश कोड आना चाहिए। यहाँ पे भी वही सिनेरियो था, मैसेज को hash function से पास किया तो आपका हैश कोड आ रहा था। तो सो मैसेज को hash function से पास किया तो एच आया। एंड सिंपली आप इस एच की वैल्यू को, that is hash code को, इस वाले हैश कोड से कंपेयर करोगे। अगर ये दोनों आपके इक्वल है ना तो आपकी ऑथेंटिसिटी हो जाएगी मेंटेन, और इक्वल नहीं है तो you will simply say that the message is not authentic, यहाँ पे बीच में किसी ने कुछ गड़बड़ करी है। अब गाइस इस वाले डायग्राम में हमको ऑथेंटिकेशन भी मिल रही है, कॉन्फिडेंशियलिटी भी मिल रही है। कॉन्फिडेंशियलिटी क्यों मिल रही है, because हमने यहाँ पे इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन का सिनेरियो मतलब कंसेप्ट यूज किया है, तो यहाँ पे हमारा कोई इजीली यहाँ पे इसको ब्रेक नहीं कर सकता है, तो आपकी कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन हो गई। एंड ऑथेंटिकेशन कैसे मिल रही है, both the hash codes are equal in the end. वही जो मैंने आपको बताया, अगर ये एच और एच की वैल्यू सेम आपकी हो जा रही है तो हम बोलेंगे ऑथेंटिक है। क्यों हम बोलेंगे ऑथेंटिक, because आपका जो सेंडर है और जो रिसीवर है ना, उसके पास, दोनों के पास आपका hash function होता है, और जो हम की यूज कर रहे हैं ऑब्वियसली दोनों के पास होगी, क्योंकि ए और बी के पास ही सीक्रेट की शेयर्ड है। सो that's why अगर हमारा जो हैश कोड है यहाँ पे सेम आता है तो मतलब क्या हुआ उस चीज़ का कि बीच में कोई ऑल्टरेशन नहीं हुआ है, और ऑल्टरेशन नहीं हुआ है तो इसको बी को ये भी कंफर्मेशन होगा कि हाँ उसी के पास मेरा hash function और मतलब उसी के पास सेम की थी, तो हमारा कोई बीच में एल्गोरिथम मतलब कोई हमारा डेटा को चुरा नहीं सकता है। ओके, तो ये आपका ऑथेंटिकेशन प्रोवाइड करवा देगा। Only A and B shares the secret key, so therefore the message must have been come from A and the key has not been altered. आपको ऑथेंटिकेशन मिल गया, कॉन्फिडेंशियलिटी मिल गई using this First scenario. अब फ्रेंड्स प्रीवियस वाले में क्या था, हमने जो इंक्रिप्शन करी थी ना वो अपेंड करने के बाद परफॉर्म करी थी। अब इस वाले सिनेरियो में आप देखिए आपके पास एक मैसेज है, you are a sender या फिर एलिस है, उसने मैसेज सेंड किया, उसने hash function के थ्रू पास कराई वैल्यूज, उसको क्या मिलेगा, हैश कोड मिलेगा यहाँ पे, और फिर उसने यहीं पे उसको इंक्रिप्ट कर दिया यूजिंग अ की। तो जो इस इंक्रिप्ट करने के बाद जो आपका आएगा this we will call as encrypted hash code, EH से मैं डिनोट कर रहा हूँ यहाँ पे, और फिर सिंपली मैंने इसको अपेंड कर दिया। तो मेरे को यहाँ पे क्या मिलेगा, मैसेज that is ये and encrypted hash code. Encrypted hash code मेरे को मिल गया है ना। अब जो मेरा रिसीवर है वो क्या करेगा, सिंपल सा देखना चाहेगा कि मेरा डेटा जो है वो चेंज तो नहीं हुआ है। सो that's why message को हम लेंगे और उसको hash function से पास कराएंगे। तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्या जनरेट होगा, हमारा हैश कोड जनरेट होगा। क्यों? क्योंकि गाइस मैसेज को जब हमने hash function से पास किया तो ये मेरा हैश कोड बन गया। तो सिमिलरली मैं इसका मैसेज पार्ट लूंगा, जो मैं रिसीवर हूँ अगर, तो मैं मैसेज पार्ट लूंगा, इसको hash function से पास कराऊंगा और मेरा हैश कोड बनेगा। एंड जो मेरा इंक्रिप्टेड हैश कोड था गाइस, मैं इसको सिंपल डिक्रिप्शन एल्गोरिथम से डिक्रिप्ट करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे भी हैश कोड आ जाएगा। क्यों आ जाएगा, मेरा इंक्रिप्शन था, हैश कोड था, तो मैंने उसको इंक्रिप्ट किया तो इंक्रिप्टेड हैश कोड बना। So that's why encrypted hash code मेरा यहाँ पे भी है, तो मैं इसको डिक्रिप्ट करूंगा अगर, तो मेरे को इंक्रिप्शन का उल्टा ही तो मिलेगा ना। तो यहाँ पे हैश कोड था तो यहाँ पे भी हैश कोड आ जाएगा। सो that's why इस एच और इस एच को हम कंपेयर करेंगे और if the values are same we can say that yes there is authenticity. But अगर आप इस केस में देखते हो फ्रेंड्स तो there is no confidentiality. Why is it so? Because यहाँ पे हमारा कोई भी मैसेज को चुरा सकता है, मैसेज और इंक्रिप्टेड हैश कोड ही तो है ना, तो कोई भी हमारे मैसेज को ईजिली पढ़ सकता है। तो ये वाला सिनेरियो हम कहाँ पे यूज कर सकते हैं, if you need only authentication and no confidentiality and your message is not private message, so we can use this scenario. Because इससे क्या होगा, इसमें फ़ायदा क्या हो रहा है, मतलब इस वाले सिनेरियो से अगर हमको ऐसा करना पड़ सकता है तो प्रोसेसिंग टाइम जो है ना वो हमारा कम हो जाएगा एक तरीके से। क्योंकि ऐसा क्यों बोल रहे हैं हम, because we are not encrypting the whole message, we are just encrypting the this hash code which is being generated. So इससे हमारा प्रोसेसिंग स्पीड बढ़ जाएगा। अगर कुछ सिनेरियो ऐसा है कि आपको ऑथेंटिकेशन चाहिए बट कॉन्फिडेंशियलिटी नहीं चाहिए तो आप ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि एक सिनेरियो अगर हम एग्जांपल लें तो सपोज एक टीचर है, उन्होंने बोला कि you will have your extra class at 2 PM today. तो उस केस में हमारे को कॉन्फिडेंशियलिटी की जरूरत नहीं है क्योंकि वो पब्लिक का मैसेज है, अगर कोई पढ़े भी तो हमको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऑथेंटिकेशन हमको मिल गया कि हाँ टीचर से ही मैसेज आया है, तो यहाँ पे हम ये वाला सिनेरियो यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो कोई भी अगर हमारा मैसेज पढ़ लेगा कि 2 बजे आपकी क्लास एक्स्ट्रा क्लास है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और ऑथेंटिकेशन हमें मिल चुका है कि येस मैम ने ही या फिर सर ने ही हमको जो है मैसेज भेजा है। सो गाइज ये था हमारा सेकंड सिनेरियो। इसमें हमने क्या यूज़ किया है, अपना सिंपल सा एक ही की यूज़ करिए इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन के दौरान, that is हमारा सिमेट्रिक इंक्रिप्शन टेक्निक यूज़ किया है। अब इसी सिनेरियो को हम देखते हैं एक बारी डिफरेंट जो हम कीज यूज़ करेंगे, that is your asymmetric cryptography वाली टेक्निक से। सो फ्रेंड्स ऊपर वाले कंसेप्ट देख रहे हैं, इसमें भी कॉन्फिडेंशियलिटी नहीं होगी, ऑथेंटिकेशन नहीं होगा, the difference is only कि हम प्राइवेट और पब्लिक की का कंसेप्ट देख रहे हैं। तो देखिए मैसेज है एक सेंडर के पास, उसने hash function से पास किया तो हैश कोड निकला, बिल्कुल वही सिनेरियो पिछले वाला। यहाँ पे इसने इंक्रिप्शन किया using the private key of A. अगर ए पर्सन मैसेज भेजा है तो इसने अपनी प्राइवेट की से इसको इंक्रिप्ट किया और फिर हमने मैसेज को ना अपेंड कर दिया, सिंपल। तो मैसेज और इंक्रिप्टेड हैश कोड आपके पास आ गया, क्योंकि हैश कोड ये था ना एच, और इनक्रिप्ट करने के बाद इनक्रिप्टेड हैश कोड बना था, मतलब ई ऑफ एच आपका यहाँ पर आएगा। तो आपको मिल गया message and encrypted hash code. अब इसके बाद आप सिंपल जैसे यहाँ पे मैसेज को हमने hash function से पास कराया था, तो जो रिसीवर है वो भी इस मैसेज को hash function से पास कराएगा, तो इसके पास भी आउटपुट में क्या आएगा, हैश कोड आएगा। और फिर उसके बाद वो इनक्रिप्टेड हैश कोड जो था इसको डिक्रिप्ट करेगा जो रिसीवर है using what, public key of A, क्योंकि हमने जब इंक्रिप्शन किया है प्राइवेट की से ए की, तो हम उसको decryption public key of A से ही करेंगे, है ना। PU मतलब पब्लिक और ए मेरा डिनोट कर रहा है पब्लिक की ऑफ ए। तो हैश कोड फिर से जनरेट हो जाएगा और इन दोनों को आप कंपेयर करेंगे, if the values are equal so we can see that the message is authentic. Okay, simple ऊपर वाला ही सिनेरियो हो गया, बस पब्लिक प्राइवेट की का कंसेप्ट हो गया। तो no confidentiality, only authentication is there. Processing time हमारा यहाँ पे इस केस में फिर से कम होगा क्योंकि हम मैसेज को इनक्रिप्ट वगैरह नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हमने हैश कोड को इनक्रिप्ट किया है। So friends it is the same concept as above जो हमने अभी डिस्कस किया, but in this we are using asymmetric key cryptography. Okay, so now let's see the fourth scenario. अब अभी तक हम क्या कर रहे थे कि हमारे को ना ऑथेंटिकेशन मिल रहा था, कॉन्फिडेंशियलिटी मिल नहीं रही थी। अब इस केस में हम कॉन्फिडेंशियलिटी को अचीव कर रहे हैं using this symmetric cryptography technique, मतलब हम एक ही की यूज़ करेंगे इंक्रिप्शन के लिए, ठीक है। आप देख सकते हैं की की दोनों में सेम इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन यूज हुई है। अब इसको मैं आपको समझाता हूँ। अब देखिए एक सेंडर है, उसके पास मैसेज है, ओके, उसने इसको hash function से पास कराया तो उसका हैश कोड जनरेट हो गया। फिर उसके बाद इसने इसी हैश कोड को इनक्रिप्ट कर दिया using the private key of A, ठीक है, जो जैसे हमने पीछे किया था बिल्कुल वही कंसेप्ट है जो थर्ड वाले हमने मेथड में अभी देखा था। फिर इसने इसको अपेंड कर दिया, यहाँ तक बिल्कुल सेम सिनेरियो है, बस जो फर्क आ रहा है सिर्फ यहाँ पे मैंने क्या किया, एक इंक्रिप्शन एल्गोरिथम लगा दिया, इंक्रिप्शन करा और यहाँ पे मैंने कोई भी सीक्रेट की यहाँ पे लगाई हुई है। तो उसके बाद आपका क्या आउटपुट आएगा फ्रेंड्स, साइफर एंड इनक्रिप्टेड, दो बार इनक्रिप्टेड हैश कोड आ रहा है। इनक्रिप्टेड दो बार हैश कोड कैसे आ रहा है, आप देखिए आपके पास हैश कोड था, आपने यहाँ पे इनक्रिप्ट किया तो एक बार इनक्रिप्टेड हैश कोड अगर मैं ई ऑफ एच से रिप्रेजेंट करता हूँ तो ये हो गया। Again we are appending the message, तो अपेंड करने के बाद मैसेज क्या बन जाएगा, अगर सपोज यहाँ पे आपका जो सिनेरियो मैं बताता हूँ तो यहाँ पे आपका M4 message आएगा और यहाँ पे इनक्रिप्टेड हैश कोड आ जाएगा, है ना। तो ये आ जाएगा आपका सिनेरियो। फिर उसके बाद आपने फिर से इनक्रिप्ट कर दिया, सो that's why आपका जो मैसेज था और जो आपका ये था इनक्रिप्टेड हैश कोड, ये पूरा कन्वर्ट हो गया है साइफर टेक्स्ट में। और इस साइफर टेक्स्ट में वैल्यू क्या है, मैंने यहाँ पे दिखाने के लिए अच्छे से समझाया हुआ है कि you will have a cipher and encrypted and encrypted of hash code, 2 times encryption मैंने शो किया है EEH से। ओके, ये रहा देखो सिनेरियो, मैंने जूम करके दिखा दिया, इनक्रिप्टेड इनक्रिप्टेड हैश कोड। तो उसके बाद इसको कोई भी ईजिली सेपरेट नहीं कर सकता है जो भी हमारा अटैकर होगा। एंड ये जो इंक्रिप्शन मैंने यहाँ पे किया है इसी वजह से हमारे को कॉन्फिडेंशियलिटी मिल रही है। तो वही सिनेरियो है पीछे वाला, देखो इसको अगर आप बिल्कुल भूल जाते हो तो अगर आप इतना सा कंसेप्ट देखते हो तो ये बिल्कुल पीछे वाला कंसेप्ट है जो हमने अभी प्रीवियस थर्ड मेथड में पढ़ा। बस यहाँ पे हमने इंक्रिप्शन कर दिया तो we got what, cipher text और 2 टाइम्स इंक्रिप्टेड हैश कोड, जिसको कि सेपरेट करना बहुत ही मुश्किल होगा। फिर इसके बाद जो हमारा रिसीवर साइड है यहाँ से स्टार्ट होगा, डिक्रिप्शन एल्गोरिथम वो लगाएगा उसी की को यूज़ करके जो हमने इंक्रिप्शन में यूज़ करी है। तो what he will get is message and encrypted hash code, है ना। यहाँ पे हमारा क्या था ना, मैसेज और इंक्रिप्टेड हैश कोड था, तो यहाँ पे हमारा मैसेज और इंक्रिप्टेड हैश कोड मिलेगा। अब मैसेज को आप hash function से पास कराते हो तो हैश कोड मिलता है। सिमिलरली इस वाले मैसेज पार्ट को वो लेगा जो रिसीवर है, इसको hash function से पास कराएगा और हैश कोड हमको मिल जाएगा। एंड सिमिलरली इंक्रिप्टेड हैश कोड जो है हमारा, हमने उस पर इंक्रिप्शन परफॉर्म किया था, तो हम इसको अब डिक्रिप्शन परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे हमने प्राइवेट ऑफ ए यूज़ किया, तो सिमिलरली यहाँ पे हम public key of A use करेंगे। एंड गाइस इंक्रिप्शन से पहले आपका एच था, that is hash code, तो डिक्रिप्शन के बाद आपको आपका हैश कोड मिलेगा फिर से। तो आपको करना क्या है, इस वाले हैश कोड को और जो इस वाले हैश कोड को, जो दोनों हैश कोड हमने जनरेट किए हैं, इनको आप कंपेयर करेंगे कंपेयर फंक्शन के थ्रू। अगर ये दोनों आपकी गाइस वैल्यू सेम आती है तो yes authenticity is maintained, else not. So this was a scenario जो आप यूज़ करेंगे जब आपको कॉन्फिडेंशियलिटी चाहिए और आपको ऑथेंटिकेशन भी चाहिए using a symmetric key technique. मैंने आपको ये बताया सिमेट्रिक की टेक्निक मतलब यहाँ पे हमने सेम की यूज़ करी है। ओके, तो आपका ये चौथा सिनेरियो हो गया। एंड गाइज मैं यहाँ पे ये भी कह सकता हूँ कि जैसे मैंने private key of A use किया because in encryption, तो हमारा यहाँ पे जो है डिजिटल सिग्नेचर का कंसेप्ट भी जो है सेटिस्फाई हो रहा है। अगर आपने डिजिटल सिग्नेचर का वीडियो देखा है गाइज तो आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि उसमें हम पहले क्या करते हैं, प्राइवेट की से इंक्रिप्शन करते हैं, फिर उसके बाद मतलब इंक्रिप्शन नहीं साइनिंग एल्गोरिथम में हम प्राइवेट की लगाते हैं, और फिर जब हम वेरीफाई वाला एल्गोरिथम अपना देखते हैं तो उसमें हमारा क्या होता है, इसका हम पब्लिक की यूज़ करते हैं। तो हमारे यहाँ पे जो है डिजिटल सिग्नेचर की प्रॉपर्टी भी सेटिस्फाई हो रही है। ओके, फिर now let's see the fifth method. Now guys इसमें क्या होगा, सेंडर और रिसीवर जो होंगे ना आपके, they will have a secret code S, वो दोनों के पास होगा और वो सीक्रेट होगा और किसी को पता नहीं होगा, सिर्फ दो बंदों को ही पता होगा। सो फ्रेंड्स इस सिनेरियो में आपका क्या होगा, देखिए सेंडर है, उसके पास मैसेज होगा, सो वो अपना सीक्रेट कोड के साथ इसको अपेंड करेगा और उसके बाद जो इसका आउटपुट आएगा ना, इसको we will pass through a hash function, और उसके बाद आपकी जो hash function से वैल्यू निकलती है उसको क्या बोलते हैं, हैश कोड, एच हो गया छोटा एच, और इसको सिंपली जो आपका एच निकला और मैसेज इसको हमने कर दिया अपेंड। अब देखो इसके पास रिसीवर साइड पे क्या पहुंचा, मैसेज और हैश कोड। एंड गाइस हमारा जो रिसीवर होगा वो उसे क्या मिलेगा, मैसेज और हैश कोड मिल गया है ना। अब इस मैसेज के पार्ट को वो लेगा और उसके साथ सीक्रेट कोड को लगाएगा एंड उसको अपेंड करेगा। अब जैसे ये वाला सिनेरियो था ना, ये देखो मैसेज उसके पास ऑलरेडी पहुंच चुका है, उसने क्या किया, मैसेज और सीक्रेट की को अपेंड किया। इसने भी क्या किया, रिसीवर ने मैसेज और सीक्रेट की को अपेंड किया और hash function से इसने पास कराया था, तो ये भी वही काम कर रहा है। मैं इसको hash function से पास करा दूंगा और इसके बाद इसने सोचा कि मेरे को हैश वैल्यू मिल गई, और वो जो रिसीवर है इस एच वैल्यू को और इस एच वैल्यू को जो हमारी हैश कोड्स हैं इनको कंपेयर करेगा and if these values are equal authenticity maintained है, वरना नहीं होगी। अब इस केस में फ्रेंड्स कोई भी आपका अटैक कर सकता है, that's why no confidentiality is there, only authenticity maintain हो रही है। वो भी कैसे पता चल रही है कि अगर आपकी जो हैश वैल्यू है ना दोनों सेम आएंगी, सो it will show कि आपका ऑथेंटिक है पूरा scenario and no confidentiality is there. अब ये तो पांचवा मेथड था, अब छठा मेथड देखते हैं जिसमें कि हम इसमें कॉन्फिडेंशियलिटी भी लेकर के आएंगे। यार I know video थोड़ा सा लंबा हो रहा है, बट एग्जाम में ना ऐसे भी हो सकता है कि 6 के 6 सिनेरियो नहीं पूछेंगे, they will ask some particular scenario कि if you want to get authentication and confidentiality using this asymmetric technique या फिर यूजिंग this technique, तो आप वो वाला डायग्राम बना दो, है ना। तो कोई सा भी सिनेरियो आपसे पूछा जा सकता है गाइस, तो इसलिए मैं हर एक सिनेरियो अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, सो बने रहिए आप। अब हम समझते हैं मेथड नंबर 6। अब गाइस इस मेथड में हम कर क्या रहे हैं, बिल्कुल वही सिनेरियो जो पांचवें मेथड में था, बस इसमें हमने इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन लगा दिया ताकि हमारे को ना कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन हो जाए, हमारे को मिल जाए। अब आप देखो इस वाले में क्या था, बिल्कुल देखो यही सिनेरियो था, बस यहाँ पे मैंने एक इंक्रिप्शन लगा दिया और यहाँ पे बाहर निकल के डिक्रिप्शन लगा दिया, बिल्कुल वही हमारा डायग्राम है। आप देख सकते हैं ये हमारा जो सिनेरियो है बिल्कुल सेम यही सिनेरियो हमने यहाँ पे रखा है। देखो मैसेज था, अपेंड किया, हैश कोड यहाँ पर जनरेट हुआ और फिर से यहाँ पे हमने अपेंड किया मैसेज और अपना जो हैश कोड जनरेट हुआ था, ठीक है, यहाँ तक बिल्कुल सेम है। अब यहाँ पे हमने क्या क्या इनक्रिप्ट कर दिया, इंक्रिप्शन यूजिंग अ की जो कि सीक्रेट और सीक्रेट की होगी जो कि हमारे पास सेंडर और रिसीवर दोनों के पास होगी। फिर आपके पास क्या आएगा आउटपुट में फ्रेंड्स, हमारे पास आएगा encrypted message and hash code. मतलब जो आपका मैसेज और हैश कोड का कॉम्बिनेशन है इसको हमने इनक्रिप्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ साइफर टेक्स्ट टाइप का जनरेट हो जाएगा जिसको हम तोड़ नहीं सकते हैं, it can not be broken down easily by the attacker. अब फ्रेंड्स हम यहाँ पे देखो, ये तो हमारा हो गया सेंडर साइड, ठीक है गाइस। तो अब रिसीवर साइड पे क्या करना है, अब अपने को डिक्रिप्शन परफॉर्म करना है। की हमारे पास वही रहेगी जो के है, के मतलब यहाँ पे key is equal to K only, ठीक है, अलग अलग मत समझना, जो के है ये की दोनों सेम है। फिर इसके बाद डिक्रिप्शन क्या था, डिक्रिप्शन करने के बाद इसको क्या मिलेगा, जो इंक्रिप्शन से पहले हमारा टेक्स्ट रहा होगा, ये क्या था, मैसेज और हैश कोड। तो मैसेज और हैश कोड मिल गया इसको। फिर से हमारा फिफ्थ वाला ही सिनेरियो हो गया बिल्कुल। अब इसमें भी यही करेंगे, मैसेज और एस को हम अपेंड करेंगे। देखो मैसेज और एस को हमने अपेंड किया, फिर hash function से पास कराया, सिंपली इसने भी hash function से पास कराया and hash value friends generate हुई। सो मैसेज से इसने हैश वैल्यू जनरेट करी और जो एच वैल्यू थी इसने इसको सिंपल लेगा, जो मेरा रिसीवर है, suppose Rahul is my receiver, तो राहुल इसको लेगा, इस वाले एच और इस वाले एच को कंपेयर करेगा, अगर इक्वल है तो ऑथेंटिसिटी मेंटेन्ड है, वरना नहीं होगी। अब इसमें गाइस कॉन्फिडेंशियलिटी आ गई, कैसे आ गई, अगर कोई मेरा थर्ड पर्सन अटैकर है, अगर वो यहाँ पे सपोज अटैक करता है तो उसको समझ ही नहीं आने वाला कि ये मेरा टेक्स्ट है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, है ना। कोई इसको मैसेज भेजेगा हेलो how are you, कैसे हो आप, तो वो कुछ और पढ़ पाएगा। इसमें हमारा हो सकता है किसी फॉर्मेट में डॉलर हैशटैग या कुछ भी लिखा हुआ हो, है ना, कुछ भी हो सकता है, तो उसको कुछ सेंस ही नहीं बनेगी। तो हमने अपने अटैकर को ना एक तरीके से झंड कर दिया। अब गाइस इसी का थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन मैंने लिखा हुआ है। Now at the receiver side we will use the decryption algorithm यहाँ पे and the same key, so we will get back message and hash code, जो मैंने आपको अभी भी समझाया। रिसीवर अब क्या करेगा, मैसेज लेगा, अपेंड करेगा इसके साथ, एस के साथ मैसेज लिया, अपेंड किया इसने सिंपल, और उसके बाद अप्लाई किया hash function से तो हैश कोड बना, hash function से अप्लाई किया तो हैश कोड बना। Now compare the values इस एच को और इस एच को, तो अपना ऑथेंटिसिटी हम चेक कर सकते हैं and it has confidentiality also. Why is it so? Because encryption decryption हमने यूज किया। सो गाइस वीडियो में अगर आप अभी तक बने हुए तो ऑब्वियसली आपको अच्छा लगा होगा video, so please like it and जल्दी ही बाकी वीडियोस लेके आते हैं। अगर आप कॉन्टैक्ट करना चाहें तो you can follow me on Instagram, Abhishek DIT नाम से आप सर्च कर सकते हो। Till the time take care, good bye.